नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब ठीक हैं। आप लोगों के बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं और सबके मैसेजेस का मैं कोशिश कर रहा हूँ रिप्लाई देने का। आप लोगों ने, कई लोगों ने अपने कुंडली चार्ट भेजे हैं मेरे को फिफ्थ ऑफ जुलाई से पहले पहले, और कई लोगों ने रिपीट चार्ट भी भेजे हैं, मतलब पुराने राउंड में उन्होंने डाला था लेकिन तब सिलेक्ट नहीं हो पाएगा तो हो पाया, तो अब उन्होंने फिर से रिपीट भेज के दिया है। तो जिन्होंने दिया है उन लोगों में से आज चिंटू जी की मैंने रिपीट वाली कुंडली ली है। आगे कुछ और कुंडलियाँ रीड होंगी जो फिफ्थ ऑफ जुलाई में सिलेक्ट हो चुकी हैं, लेकिन उसमें थोड़ा समय लगेगा, दो चार दिन का समय और लगेगा। जो जो लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मैं फ्री कुंडली चार्ट सिलेक्टेड लोगों का प्रोवाइड कर रहा हूँ। और फिफ्टींथ ऑफ जुलाई से पहले पहले अपना बर्थ डिटेल, जैसे कि date of birth, time, place, अपना नाम भेज दीजिए। अपने पसंदीदा दो सवाल भेज दीजिए। कहाँ भेजेंगे? डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करके स्क्रीनशॉट साथ में भेज दीजिए। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट हो जाती है, सिलेक्शन बॉक्स में सिलेक्शन में डाल दूंगा। अगर सिलेक्ट हो जाती है तो आपकी दो सवालों के जवाब मैं वीडियो के थ्रू आपको प्रोवाइड कर दूंगा। यूट्यूब में फिफ्टींथ जुलाई के बाद आपकी भी वीडियो अपडेट हो जाएगी। ये बात रही क्या बोलते हैं जो नए सब्सक्राइबर है। पुराने सब्सक्राइबर जो हैं, जो मेरा वीडियो अभी देख रहे हैं, रेगुलर बेसिस में देख रहे हैं, उनको थैंक यू सो मच. आप लोग रिपीटेड वीडियोस देख रहे हैं और I am really sorry जिनके जिन लोगों का अभी तक कुंडली चार्ट रीड नहीं हो पाया है। जिनका नहीं हो पाया मैं उनको बोलूँगा जी कि नेक्स्ट राउंड में डालने के लिए आप फिफ्टींथ ऑफ जुलाई लिख के भेज दीजिए। आपके आपका अगर चार्ट अभी तक रीड नहीं हो पाया है, फिफ्थ आपने रिपीट नहीं भेजा है, तो आप फिफ्टींथ ऑफ जुलाई तक भेज दीजिए, क्योंकि अभी कुछ और वीडियोस बनाना बाकी है मेरा फिफ्थ ऑफ जुलाई का। अगर वहाँ पे आपका नहीं बन पा रहा है तो आप फिफ्टीन जुलाई लिख के रिपीट लिख के भेज दीजिए। मैं बार बार कह रहा हूँ, इससे आपको बेनिफिट होगा। आपके हो सकता है मैं आपका सिलेक्शन ले लूँ, क्योंकि प्रीवियस चार्ट्स जिन जिन के बने हैं, जिन जिन की कुंडली आई है, उनमें से कुछ पसंद थे लेकिन उस राउंड पे नहीं ले पाया, तो आगे के राउंड पे आते वक्त वो डिटेल्स मेरे से मिसप्लेस हो जाते हैं, क्योंकि व्हाट्सएप पे बहुत सारे डिटेल्स आते हैं, तो उसको स्कैन करना थोड़ा, मैं अकेला आदमी काम करता हूँ तो स्कैन करना मेरे लिए मुश्किल हो जाती है। तो आप लोग चाहें तो उसको रिपीट लिख के फिफ्टींथ ऑफ जुलाई लिख के भेज दीजिए, तो मेरे पास फिर से वो डिटेल आ जाएगी, मैं सिलेक्शन प्रोसेस में डाल दूँगा। खैर बात काफ़ी लंबी हो गई। एक और चीज़ आप लोगों को बोलनी थी जो कि ये जो काम करता हूँ मैं आप लोगों के लिए फ्री कुंडली चार्ट रीड करता हूँ, ये मेरे लिए भी हेल्पफुल है। मैं भी अपने प्रॉब्लम्स और अपनी ज़िंदगी के जितने भी चीज़ें हैं, कॉम्प्लिकेशंस है, उसको भुलाने का एक तरीका है। आप लोगों के प्रॉब्लम्स देख के मुझे अपने प्रॉब्लम्स भूल जाने का बहुत अच्छा मौका मिल जाता है। तो अब मैं चिंटू जी की जो इनकी कुंडली है, जो रिपीट कुंडली अभी आई है चार्ट में, तो इस कुंडली को रीड आउट करता हूँ, इनके दो सवालों का जवाब देता हूँ। तो चार्ट देखते हैं और बात करते हैं।
तो ये चिंटू जी की कुंडली है, एज इनकी थर्टी सिक्स प्लस है चिंटू जी की, और ये इनकी कुंडली है। कुंडली में उन्होंने दो सवाल पूछे हैं। दो जो दो सवाल हैं वो क्या फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कब आएगी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कब मिलेगा। चिंटू जी आपकी महादशा शुक्र की चल रही है, वीनस की चल रही है, 2013 से चल रही है और 2033 तक चलेगी। उसमें से आपकी महादशा मंगल की कट चुकी है, राहु की चल रही है जो जनवरी 2024 तक चलेगी, जो कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है जनवरी 2024 तक चलेगी। उसके बाद आपकी गुरु की महादशा चले, अंतर्दशा चलेगी। अभी शुक्र में राहु की अंतर्दशा चल रही है, 2024 तक चलेगी। जुपिटर की गुरु की महादशा 26 तक चलेगी और उसके बाद शनि की अंतर, माफ़ कीजिएगा फिर मैं गलत बोल रहा हूँ, जुपिटर की अंतर्दशा 26 तक चलेगी और शनि की अंतर्दशा 29 तक चलेगी। चार्ट रीड करने कर लेते हैं। अब आपकी जो मैंने दशाओं की बात कर ली है, इसके बाद चार्ट रीड करने में मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी की। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी जो आपका दूसरा सवाल है, ये दूसरा सवाल है ना चिंटू जी आपका, तो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का सवाल जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं। चिंटू जी कुछ बात करने से पहले मैं आपको ये बोल देता हूँ कि आपकी कुंडली में Kaal sarp dosh है। Kaal sarp dosh होने के कारण आपके जो भी बेनिफिट मिलेंगे वो अभी सेटिस्फैक्ट्री नहीं मिलेंगे। बात अब उसको मैं लास्ट में बोलूँगा जी कि क्यों नहीं मिलेंगे और क्या करना पड़ेगा आपको। ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन जो भी करना होगा उसको सीरियसली फॉलो कीजिएगा। पहला पॉइंट है जी कि चिंटू जी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को लेके बात हो रही है, तो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी चिंटू जी आपकी वीनस की महादशा चल रही है अभी, तो वीनस की महादशा में बहुत कभी भी मिलने के चांसेस बन जाएंगे आपके, लेकिन पूरा मिलेगा कि नहीं मिलेगा उसकी मैं गारंटी नहीं देता हूँ, लेकिन कुछ हद तक मिलेगा। लेकिन कब मिलेगा ये राहु की अंतर्दशा जो ख़त्म हो जाएगी जनवरी 2024 में, उसके बाद मिलने के ज़्यादा चांसेस है। कोशिश आप करते रहिए, हो सकता है मैं पंडित के बोलने से सब कुछ नहीं हो जाता या किसी नॉलेजेबल बंदे के बोलने से सब पर्सन के जान लेने से और उसके आपको कुछ बोल देने से सब कुछ नहीं हो जाता। आप अपनी कोशिश जारी रखिए, लेकिन उम्मीद मैं यही करूँगा जी कि आपको जल्दी मिले। लेकिन जितना मैं चार्ट रीड कर पा रहा हूँ उसमें मैं यही बोलूँगा जी कि राहु की अंतर्दशा जब ख़त्म होगी उसके बाद ही आपको प्रॉपर्टी के बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि गुरु गुरु आपका रेट्रोग्रेड होकर ग्यारहवें घर में बैठा है, स्थान में बैठा है, आय के स्थान में बैठा है, रेट्रोग्रेड हो रखा है, तो थोड़ा सा अच्छा ही फल देना चाहिए, थोड़ा रिवर, रिवर्स देता हुआ, रिवर्स होता हुआ देता है, लेकिन दे देगा। पूरा कितना देगा ये मैं गारंटी नहीं देता, क्योंकि शनि के घर पे बैठा हुआ है, ग्यारहवें स्थान पे बैठा हुआ प्लैनेट, कोई सा भी प्लैनेट हो, वो कभी भी खराब फल नहीं देता है। तो अगर राहु के अंदर कभी गुरु का टाइम कटे पत्यंतर में तो शायद आपके थोड़ा बहुत चांसेस बने। अगर ना बने, उसका नहीं बन रहा है टाइम, तो मैं यही बोलूँगा जी कि जब 2024 के जनवरी के बाद गुरु का जब टाइम आएगा तब वीनस के महादशा में, गुरु के अंतर्दशा में आपको बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि भाग्येश होके वो आयुष में बैठा है। तो भाग्येश अगर आयुष में बैठ जाए तो प्रॉपर्टी कुछ ना कुछ इनकम करवाता है, और साइमल्टेनियसली वीनस की महादशा है तो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट फैमिली से, अब, अब सॉरी पब्लिक से आपको बेनिफिट मिलेगा। तो यहाँ पे महादशा में कभी भी मिल सकता है, अगर 26 तक ना मिले तो 29 तक तो गारंटी मिलना चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और अगर आपकी आपकी ना मिले तो आपकी वाइफ का कुछ ना कुछ ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। तो पॉइंट ऑफ व्यू ये है जी कि मेरे जब मेरा एनालिसिस ये कहता है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी आपको पूरा ना मिले लेकिन काफ़ी हद तक मिल जाएगा दो हज़ार चौबीस छब्बीस के बीच में। अब बात आती है जी कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कब होगी। देखिए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी अभी आपका समय जो चल रहा है उस हिसाब से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होना अभी तब तक मुश्किल रहेगा जब तक आपकी एज 42, 42 नहीं आ जाती। आपको सेटिस्फाई फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंसान का एक मेंटल एनालिसिस है, ठीक है ना जी। तो मेंटल एनालिसिस तब होता है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंसान तब खुद को खुश समझता है जब उसका दिमाग कहता है जी कि वो खुश है और उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो at the age of 42 आपको हो सकता है आपको बेनिफिट ज़्यादा मिले, उससे पहले आपको सेटिस्फेक्शन मिलना मुश्किल होगा, क्योंकि Kaal sarp dosh का जो प्रॉब्लम है वो बयालीस साल के बाद ही कम होता है, उससे पहले कम नहीं हो पाता है। तो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की जो मेंटल आपकी सिचुएशन है, एनालिसिस है, उसको स्टेबिलिटी मिलना 42 के बाद ही मिलेगा। हालाँकि अगर ओवरऑल देखा जाए तो एट प्रेजेंटली जब आयुष का अंतर्दशा लगेगी और वीनस आपका फिक्स एसेट का ओनर होके और आपकी वाइफ का पब्लिक डीलिंग का ओनर होके उसी के घर में बैठा है, तो वीनस शुक्र की जो ये दशा चल रही है बहुत अच्छी दशा चल रही है अभी आपकी। लेकिन आपको दिक्कत इसलिए हो रही है क्योंकि Kaal sarp dosh आपकी कुंडली में बना पड़ा है। देखिए राहु यहाँ बैठा हुआ है, केतु यहाँ बैठा है और छठे और बारहवें का रिश्ता बना रहा है। इसी के बीच में सारे प्लैनेट घुसे पड़े हैं और इसी चक्कर में आपका प्रॉब्लम बना हुआ है। इसलिए मैं कह रहा हूँ जी कि आपका वीनस अच्छा है, अभी अच्छा चल रहा है, लेकिन इसका अच्छा और फल जब मिलेगा तो वो मिलेगा जब जुपिटर की अंतर्दशा लगेगी। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी मिलेगी क्योंकि भाग्येश और फिक्स एसेट के ओनर होके जुपिटर ग्यारहवें घर में बैठा है। ग्यारहवें घर का ओनर में बैठा हुआ प्लेनेट कभी भी कोई नुकसान प्रोवाइड नहीं करता है। बारहवें का भी ओनर है, लेकिन बारहवें का ओनर होने के बावजूद भी ये क्या बोलते हैं, भाग्येश का ओनर होते हुए यहाँ पे अच्छा बेनिफिट देगा।
अभी आपके खर्चे ज़्यादा हो रखे हैं, संभल के चलिए। वाइफ के साथ हो सकता है थोड़ा कम्युनिकेशन गैप भी चल रहा हो, तो उसको भी मैनेज करने की कोशिश करिए। आपका 42 इयर्स के बाद आपके लिए बेनिफिशियरी होगा। 2028 में आपका वो एज आने के चांसेस हैं, तो 2028 आप पकड़िए, ठीक है, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहना चाहिए। अब बात कर लेते हैं उपायों की। देखिए, महा जब मैं वैसे तो उपाय सारे नहीं देता हूँ, लेकिन आपकी काल, Kaal sarp dosh की कुंडली है, इसमें मेरा उपाय ना देना मेरे मेरी खुद की पर्सनालिटी या मेरे खुद के अपने बारे में एनालिसिस को थोड़ा ख़राब करेगा, तो मैं आप लोगों को आपको उपाय दे देता हूँ। कुछ उपाय कर लीजिए जो मैं दे रहा हूँ। पहले तो ये है जी कि महामृत्युंजय का जाप करिए, दिन में कम से कम सौ बार महामृत्युंजय का जाप करिए। सौ बार करना पड़ेगा दिन में, कम से कम 108 बार करना होता है, लेकिन सौ बार तो करिए ही करिए, मतलब 108 बार करिए, सौ बार क्या ही बोल रहे हैं, 108 बार करिए महामृत्युंजय का जाप दिन में। हनुमान जी की चा, हनुमान चालीसा पढ़िए, हनुमान चालीसा पढ़िए और हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद आप मंगलवार को, अब सर्टनली मंगलवार को और शनिवार को शिवलिंग जाइए और शिवलिंग शिव जी की पूजा करिए, शिव जी की पूजा करिए और नाग देव की पूजा करिए, तो उससे आपको बेनिफिट मिलेगा। अब नागदेव की पूजा कैसे भी करें, ना करें, नहीं आप नहीं कर पा रहे हैं तो शिवलिंग जाइए, अपना शिव जी को, भोलेनाथ को कुछ चढ़ाइए। और सोमवार हर रोज़ कुछ हो सके तो शिव मंदिर के बाहर जितने गरीब लोग बैठे हुए हैं उन लोगों को कुछ दान देने की कोशिश करिए, कुछ सफ़ेद चीज़ दा, दा, दान देने की कोशिश करिए, दूध वगैरह दान देने की कोशिश करिए लोगों को। अगर हो सके तो गाय और उनको जानवरों को दूध पिलाने की कोशिश करिए या कुछ खाना खिलाने की कोशिश करिए, लेकिन मंदिर के बाहर जा बाहर बैठे हुए गरीबों को मदद करना ज़रूरी है। महामृत्युंजय का जाप करना ज़रूरी है, शिवलिंग की पूजा करना ज़रूरी है और घर पे अगर शिवलिंग है तो घर के शिवलिंग की पूजा रोज़ करना ज़रूरी है। हनुमान चालीसा पढ़िए, आपके लिए बेनिफिशरी रहेगा। सूर्य देव को नमस्कार करिए, क्योंकि आत्मा का कारक सूर्य होता है और सूर्य कहीं पे भी बैठा हो तो आत्मा का कारक बन के आपकी आत्मा को और आपके चित्त को शांत करने की कोशिश करिएगा। तो गायत्री मंत्र का पाठ करिए, सूर्य को नमस्कार करिए, कुत्तों को खाना प्रोवाइड करिए, काला चीज़ दान दीजिए ताकि राहु अपना प्रकोप थोड़ा कम करे। तो ये सब चीज़ें करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपकी 42 से पहले पहले जो भी कॉम्प्लिकेशन है उसमें रिडक्शन होगी। मैं पहले ही बोल रहा हूँ, रिडक्शन होगी, आपका फुल फ्लेज कम होने हो जाए या ख़त्म हो जाए इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता, लेकिन रिडक्शन होगा। तो इन सब चीज़ों को ज़रूर करिए। अगर ये सब चीज़ें कर रहे हैं तो इसके जो जो चीज़ें अगर एक्स्ट्रा हो सकता है तो वो और करिए कि जो शनिवार का है, जो चीज़ मंगलवार का है, उसको डेली बेसिस पे कर दीजिए ताकि आपको बेनिफिट मिलने के चांसेस बने रहे। नहीं तो थोड़ा बहुत काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होगा, उसको कम करके थोड़ा बहुत करना है तो ये सब काम आपको करने पड़ेंगे। तो ये था मेरा एनालिसिस। Kaal sarp योग की अगर कुंडली हो तो उनका लाइफस्टाइल कैसा रहता है। Kaal sarp योग की कुंडली में बयालीस साल से पहले पहले शांति मिलना मुश्किल है, चलिए, लेकिन मिल जाता है, अगर थोड़ा काफ़ी हद तक मिल जाता है अगर आप अच्छा काम करें तो। तो ठीक है, ये मेरा एनालिसिस था चिंटू जी आपकी कुंडली के लिए। अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, पसंद आए वीडियो तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए मेरे वीडियो पे। Thank you so much.